जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। Daily Read Book में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में test paper एट का प्रैक्टिस करेंगे और इसमें कुल मिलाकर चालीस प्रश्न हैं। तो इससे पहले हम लोग सेवन test paper का प्रैक्टिस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं किया है और इस चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही वह सारे test paper का लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से आप टेस्ट दे सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। ये सारे प्रश्न साइंस के प्रश्न हैं और इसी तरह हम लोग साठ test paper का अध्ययन करेंगे और इस साठ test paper में लगभग दो हज़ार से अधिक क्वेश्चन हो जाते हैं, जिसमें से आसान भी क्वेश्चन होंगे, भारी भी क्वेश्चन होंगे, हर एक टाइप के क्वेश्चन होंगे जो एग्ज़ाम में आते हैं। और वैसे क्वेश्चन लिया जाता है जो एग्ज़ाम में आता है। भले ही आपको लग रहा है यह सारे क्वेश्चन आसान हैं, लेकिन यही सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो रिवीजन के प्रोस्पेक्टिव से बहुत ही ज़रूरी है और आप अपने तैयारी को ज़रूर आंकिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, मानव शरीर में जल की मात्रा होती है कितना प्रतिशत? दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, पाँच प्रतिशत या अस्सी प्रतिशत। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन डी यानी अस्सी प्रतिशत। मानव शरीर में जल की मात्रा अस्सी प्रतिशत होती है। अगला प्रश्न है, मनुष्य का सामान्य तापक्रम लगभग कितना होता है? ऑप्शन है अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट, अंठानवे डिग्री सेल्सियस या अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट या छियासठ डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट मनुष्य का सामान्य तापक्रम होता है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में आहार यानी भोजन मुख्यतः डैश में पचता है। ऑप्शन है उदर, छोटी आंत, बड़ी आंत या यकृत। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा छोटी आंत। मानव शरीर में आहार मुख्यतः छोटी आंत में पचता है। अगला प्रश्न है, मनुष्य लोहा किसे प्राप्त करता है? पनीर से, पालक से, मछली से या दूध से? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी यानी पालक से। मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? कार्बन, कैल्शियम, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा कार्बन। मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है कार्बन।
अगर धातु पूछा जाता तो कैल्शियम हो जाता। अगला प्रश्न है, किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? ऑप्शन है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या विटामिन। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट का पाचन मुंह से प्रारंभ होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? ऑप्शन है मुंह में, यकृत में, पेट में या आंत में। भोजन का पाचन किस अंग में प्रारंभ होता है? तो इसका सही जवाब होगा मुंह में। मुंह से पाचन शुरू होता है। शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? ऑप्शन है स्टेपीज, फीमर, कशेरुक या कपाल हड्डी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी फीमर। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का सबसे बड़ा यानी आंतरिक अंग कौन सा है? सबसे बड़ा आंतरिक अंग, ऑप्शन है मस्तिष्क, यकृत, गुर्दा या हृदय। तो इसका सही जवाब होगा यकृत। अगर बाह्य पूछा जाता तो यह हो जाता त्वचा। अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? ऑप्शन है तेरह सौ पचास, बारह सौ पचास, ग्यारह सौ या पंद्रह सौ। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी तेरह सौ पचास। सामान्यतः तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम मानव मस्तिष्क का वजन होता है। अगला प्रश्न है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। ऑप्शन है मस्तिष्कांत, अनुमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क या मध्य मस्तिष्क। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी यानी प्रमस्तिष्क। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है प्रमस्तिष्क, जिसे सेरी सेरेब्रम कहते हैं। शरीर में सबसे लंबी कोशिका है कौन सी है? तंत्रिका कोशिका, यकृत, गुर्दा या हृदय। तो इसका सही जवाब होगा तंत्रिका तंत्र। शरीर में सबसे लंबी कोशिका है तंत्रिका तंत्र। अगला प्रश्न है, शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? ऑप्शन है लीवर, थायराइड, पिट्यूटरी या लार ग्रंथि। शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी पिट्यूटरी। अगला प्रश्न है, शरीर में मानव ग्रंथि किसे कहा जाता है? शरीर में मान सॉरी शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? ऑप्शन है पिट्यूटरी, थाइमस, तिल्ली या बोनर। तो इसका सही जवाब होगा पिट्यूटरी ग्रंथि को ही कहते हैं मास्टर ग्रंथि। आंसर ए होगा।
अगला प्रश्न है, आप मानव शरीर में उपरोस्थि को कहाँ पाएंगे? ऑप्शन है जांघ में, नितंब में, कपाल में या छाती में। तो इसका सही जवाब होगा जांघ में। अगला प्रश्न है, एक हम एक मिनट में हम एक मिनट में डैश बार सांस लेते हैं। ऑप्शन है सोलह से अठारह, तीस से बीस, एक सौ से एक सौ दस या चार से आठ। तो इसका सही जवाब होगा सोलह से अठारह बार। टिबिया नामक हड्डी पाई जाती है खोपड़ी में, टांग में, भुजा में या मुंह में। तो इसका सही जवाब होगा टांग में। टिबिया नामक हड्डी टांग में पाई जाती है। वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है। ऑप्शन है पित्ताशय, यकृत, गुर्दा या ग्रास नली। तो इसका सही जवाब होगा यकृत। मानव अंग जो वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है यकृत है। अगला प्रश्न है, ऑप्थेल्म ऑप्थैल्मिक संबंधित है। ऑप्शन है नाक से, मुंह से, जीभ से या आँख से। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी यानी आँख से। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तत्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? ऑप्शन है प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन या कार्बोहाइड्रेट। मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तत्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी यानी कार्बोहाइड्रेट। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन है तीन, छः, सात दशमलव चार या बारह। मानव रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। इस ऑप्शन सी सही है। मनुष्य के हृदय की सामान्य स्पंदन गति प्रति मिनट होता है। ऑप्शन है एक सौ बहत्तर, अस्सी या चौंसठ। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी बहत्तर बार। सर्वदाता रुधिर वर्ग है। ऑप्शन है ए, बी, ए बी या ओ। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी यानी ओ। सर्वदाता रुधिर वर्ग है ओ। सर्वग्राही रक्त समूह होता है ओ, ए बी, बी या ए। तो इसका सही जवाब होगा ए बी। सर्वग्राही रक्त समूह है ए बी। एक ए बी ग्रुप वाला व्यक्ति खून दे सकता है।
किसको दे सकता है? ऑप्शन है ए और बी को, केवल ए बी को, ए बी एवं ओ को या इन सभी को। तो इसका सही जवाब होगा केवल ए बी को दे सकता है। कह रहा है दे सकता है यानी लेगा, लेगा सभी से लेकिन देगा सिर्फ ए बी को। ओ रक्त समूह वाले आदमी का रक्त किसे दिया जा सकता है? ए रक्त समूह को, बी रक्त समूह को, ए बी रक्त समूह को या सभी रक्त समूह को। तो इसका सही जवाब होगा सभी रक्त समूह को। मानव शरीर में रक्तचाप निम्नलिखित द्वारा नियंत्रित होता है। रक्तचाप किसके द्वारा नियंत्रित होता है? ऑप्शन है adrenal glands, thyroid glands, thymus glands, corpus luteum luteum. तो इसका सही जवाब होगा एड्रीनल ग्लैंड, ऑप्शन ए सही है। इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है। ऑप्शन है बेरी बेरी, डायबिटीज, कैंसर या एनीमिया। इंसुलिन के कारण कौन सा रोग होता है? आंसर होगा डायबिटीज। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में क्रोमोजोम यानी गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या ऑप्शन है चालीस, बयालीस, चौवालीस या छियालीस। तो इसका सही जवाब होगा आंसर डी यानी ऑप्शन डी होगा छियालीस। मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? पाँच, सात, छः या आठ। तो इसका सही जवाब होगा छः। मानव मूत्र का पीएच मान छः होता है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? फीमर, स्टेपीज, कशेरुक या कपाल हड्डी। तो इसका सही जवाब होगा स्टेपिस। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है स्टेपिस। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का साम, सामान्य तापक्रम होता है अड़तीस डिग्री सेल्सियस, अंठानवे डिग्री सेल्सियस, सैंतीस डिग्री सेल्सियस या अंठानवे दशमलव छः डिग्री सेल्सियस। तो इसका सही जवाब होगा सैंतीस डिग्री सेल्सियस मानव शरीर का सामान्य तापक्रम होता है। अगला प्रश्न है, इंसुलिन स्रावित होती है पेनक्रियाज यानी अग्नाशय में, थाई पैराथायरॉयड में, यकृत में या पिट्यूटरी में। तो इसका सही जवाब होगा पेनक्रियाज में यानी अग्नाशय में। अगला प्रश्न है, लाल रक्त कण का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में, प्लीहा में, यकृत में या हृदय में। लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? इसका सही जवाब होगा अस्थि मज्जा में होता है लाल रक्त कण का निर्माण। एक वयस्क मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा होती है ऑप्शन है तीन दशमलव चार लीटर, चार दशमलव पाँच लीटर, पाँच दशमलव छः लीटर या छः दशमलव सात लीटर। एक वयस्क मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा होती है पाँच दशमलव छः लीटर। आंसर ऑप्शन सी होगा इसका सही जवाब। अगला प्रश्न है, लाल रक्त का आकार होता है। ऑप्शन है गोलाकार, उतलाकार, अनियमिताकार या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा गोलाकार। मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है एक सौ पचास बटे नब्बे, एक सौ बीस बटे अस्सी, एक सौ बटे पचास या नब्बे बटे अंठानवे बटे अस्सी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी एक सौ बीस बटे अस्सी। एक सौ बीस को सिस्टोल कहते हैं और अस्सी को डायस्टोल कहा जाता है। एक सिस्टोल और एक डायस्टोल मिलकर एक धड़कन पूरा होता है। अगला प्रश्न है, रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? ऑप्शन है फाइब्रिनोजेन, राइजोबियम लेग्यूमो लेग्यूमिनोसोरम, स्टेफाइलोकक्कस या नोनोकसालोन। तो इसका सही जवाब होगा फाइब्रिनोजेन। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर उनचालीस, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है। ऑप्शन है ऑक्सीजन का परिवहन, जीवाणु का नाश, रक्त अल्पता का निवारण या लौह का उपयोजन। तो इसका सही जवाब होगा ऑक्सीजन का परिवहन। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना। अब है अंतिम प्रश्न, हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है। बहुत ही आसान प्रश्न है, कॉपर, कोबाल्ट, निकेल या आयरन। हीमोग्लोबिन में क्या उपस्थित रहता है बताइए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसका आंसर दीजिएगा और यह चालीस में से आपका कितना आंसर सही हुआ ज़रूर ये बताइए। और यह वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी दो शब्द ज़रूर लिखिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। जय हिंद।